शुरुआती प्रेग्नेंसी यानि कि प्रेग्नेंसी के शुरुआती 12 सब्ता में महिलाओं को पेट के उपरी हिस्से में या निचले हिस्से में पेट की समस्या होती है और ये दो तरह की प्रॉब्लम्स को बताता है एक तो वो जो कि common है और pregnancy में लगबख सभी को होती है और एक वो जिसमें खत्रा होता है और तुरंट doctor से मिलना चाहिए लेकिन जादातर महिलाओं को पता ही नहीं होता है कि कौन से pain को नजर अंदाज करना है और कौन से pain के लिए तुरंट doctor से मिलना चाहिए और इस वज़े से उनको बहुत सारी problemों को सामना करना पड़ता है तो आज की इस वीडियो में मैं पृतियादव इसी के बारे में बात करूंगी और आप सभी को बताऊंगी कि pregnancy में pain क्यों होता है कौन सा pain normal है और कौन सा pain खत्रे का संकेत ताकि आप समय रहते सही कदम उठा सके चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को और बात करते हैं ऐसे pain दर्द की जो की काफी ज़ादा common है और इसकी लिए आपको चिंता करने की जरूरत नहीं होती है तो इसमें सबसे पहला दर्द होता है गैस की वज़े से देखे जैसे ही आपको pregnancy होती है वैसे ही आपकी body में progestron hormone तेजी से बनता है जिसकी वज़े से आपकी आँथ धी में काम करना शुरू कर देती है यानि कि खाना काफी देर तक आँथ में रहता है और उसकी वज़े से gas की problem होने लग जाती है अब ये दर्द आपको पेट के उपरी हिस्से में होता है और ये काफी ज़्यादा common है लेकिन धीरे धीरे जब आपकी pregnancy आँगे बढ़ती जाएगी आपको इस समस्या से आरा मिल जाएगा दूसरा reason होता है acidity की वज़े से जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि आपकी आथे धीमी बढ़ जाती है तो बिल्कुल वैसे ही आपके पेट की पाचन क्रिया भी बहुत slow हो जाती है और उसकी वज़े से ही आपको acidity की समस्या होती है और ये दर्द भी आपको पेट के उपरी हिस्से में होने लग जाता है और तीसरा कारण होता है constipation की वज़े से अगर आपको pregnancy से पहले ही constipation या फिर gas और acidity बहुत जादा ही हो रही है तो हो सकता है कि आपको constipation की problem भी हो जाए तो इसमें भी आपको पेट में दर्द हो सकता है ये भी पेट की उपरी हिस्से में ही दर्द होता है तो ये दर्द भी काफी जादा common होता है In short, ज्यादा तर cases में pregnancy के पहले 3 महीने में पेट की उपरी हिस्से में अगर आपको दर्द हो रहा है तो फिर आपको चिंता करने की कोई भी ज़रूत नहीं है आप बात करते हैं आप ऐसे दर्द की जो कि pregnancy में खत्रे का संकेत होते है और इसमें खत्रा मा को भी हो सकता है और बच्चे को भी हो सकता है अब हो सकता है कि आपके दिमाग में ये सवाल आए कि शुरुवाती pregnancy में मा की जानकों कैसे खत्रा हो सकता है तो इसका कारण होता है ectopic pregnancy सबसे पहले मैं थोड़ा ectopic pregnancy के बारे में बता दू तो जब egg और sperm मिलता है और egg fertilize हो जाता है तो उसकी बाद ये अंडा fallopian tube से निकल कर uterus में आ जाता है लेकिन कुछ केसिज में ये एक फैलोपीन ट्यूब में ही रह जाता है और वही पर प्रेग्नेंसी आगे बढ़ने रचाती है अब ये फैलोपीन ट्यूब सिर्फ अंडे की ट्रांसफर के लिए बनी है तो ये स्ट्रेच नहीं हो पाती है जैसे कि आपका यूट्रस होता है वैसे ये स्ट्रेच नहीं हो सकती है और इसलिए एक टाइम ऐसा आता है जब बेबी के डवलप्मेंट के प्रेशर से ये फैलोपीन ट्यूब फट जाती है और ये काफी जादा जान लिवा होती है क्योंकि ऐसी प्रेचनसी आगे तो बढ़ेगी ही नहीं पर अगर फैलोपीन ट्यूब फट गई तो मा की जान भी जा सकती है इस टाइब की प्रेचनसी का पता प्रेचनसी के छटवे से आठवे सब्ता के बीच में चलता है अब ये छटवा और आठवा सब्ता कैसे कैलकुलेट होता है तो ये आपकी लास्ट पीरेट डेट मतलब की जिस दिन आपको आखरी बार पीरेट स्टार्ट हुआ था उस दिन से कैलकुलेट होता है और इसी तरह से प्रेचनसी के सब्ता कैलकुलेट होते हैं तो एक्टोपिक प्रिग्नेंसी का पता प्रिग्नेंसी के छटवे से लेकर आठवे सब्था में चल जाता है अब इसका दर्थ आपको पेट के निचले हिस्ते में किसी एक तरफ होगा क्योंकि महीला के सरीर में दो फैलोपियन ट्यूब जरूर होती हैं पर एक महीने में सिर् किसी एक ट्यूब में ही होगा और प्रिग्नेंसी भी किसी एक ही ट्यूब में होगी चाहें वो राइट में होई हो या फिर लेफ्ट में होई हो तो आपको अगर प्रिग्नेंसी के छटवे से आठवे सब्था के बीच में लेफ्ट या फिर राइट साइड पेट के निचल अगर आपको एक्टोपिक प्रिग्नेंसी होगी तो फिर उसको खत्म कर दिया जाएगा अब कही बार महिलाई यह पूछती है कि कोई तरीका नहीं है कि प्रेग्नेंसी को फैलोपीन ट्यूग से निकालकर यूट्रस में ग्रो करवाया जाए तो देखिए अभी तक ऐसी कोई यूट्रस में सिफ्ट कर सके तो इसलिए इस प्रेग्नेंसी को खत्म ही करना पड़ता है और दूसरा कारण जिसमें बच्चे को खत्रा होता है वो होता है मिस्कैरिज अब यह समस्या अपने आप में काफी बड़ी होती है और कई सिम्टम होते हैं जिसकी उपर मैंने पहले ही एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको आई कायड में या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैं वीडियो के सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहें चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए स्वस्त रहिए